नमस्कार साथियों, UPSC current affairs programme में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की अपडेट Food Outlook Report 2023 से जुड़ी है। खाद्य और कृषि संगठन ने हाल ही में अपनी Food Outlook Report जारी की है। खाद्य और कृषि संगठन द्वारा Food Outlook Report को बाई एनुअल रूप से जारी किया जाता है, मतलब साल में दो बार। इस रिपोर्ट में दुनिया के प्रमुख बुनियादी खाद्य पदार्थों के उत्पादन, व्यापार, उपयोग और स्टॉक के स्तर के पूर्वानुमान शामिल किए जाते हैं। खाद्य और कृषि संगठन की Food Outlook Report का अनुमान है कि वर्ष 2023 में वैश्विक खाद्य बिल बढ़कर 1.98 ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा, जो वर्ष 2022 से डेढ़ प्रतिशत अधिक है। वैश्विक खाद्य बिल वर्ष 2022 में 11% था। आपको ज्ञात होना चाहिए कि इस रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक स्तर पर फलों, सब्जियों, चीनी और डेयरी उत्पादों की कीमतों में वृद्धि हुई है। हालांकि रिपोर्ट में कहा गया है कि आर्थिक रूप से कमजोर देशों में खाद्य मांग में कमी आई है। फूड आउटलुक के नए संस्करण में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के खाद्य घटक में वैश्विक स्तर पर हाल ही में हुए बदलावों का एक विशेष अध्याय भी जोड़ा गया है। गौरतलब है कि इसमें अमेरिकी डॉलर और कृषि खाद्य व्यापार में संबंध, खाद्य मूल्य, मुद्रास्फीति को कैसे प्रभावित करता है आदि विषयों पर चर्चा की गई है। खाद्य और कृषि संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जो भूख को हराने और पोषण और खाद्य सुरक्षा में सुधार के अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों का नेतृत्व करती है। आपको बता दें कि इसकी स्थापना वर्ष 1945 में 16 अक्टूबर को की गई थी। वर्तमान में इसके भारत सहित कुल एक सौ चौरानवे देश और यूरोपीय संघ सदस्य हैं। अब हम खाद्य और कृषि संगठन के मुख्य लक्ष्यों को समझते हैं। पहला, वैश्विक भूख, खाद्य असुरक्षा और कुपोषण का उन्मूलन करना। उसके बाद गरीबी उन्मूलन के साथ ही सभी के लिए आर्थिक और सामाजिक प्रगति को आगे बढ़ाना। फिर भूमि, जल, वायु, जलवायु और आनुवंशिक संसाधनों सहित प्राकृतिक संसाधनों का सतत प्रबंधन और उपयोग करना इसके मुख्य लक्ष्यों में शामिल है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.